तो एवरीवन कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि बहुत ही अच्छे होंगे। कल के डेट में बहुत सारे लोग यहां पे डिपॉजिट, विड्रॉल और ट्रेडिंग के लिए यहां पे वेट कर रहे थे, यानी कि लिस्टिंग को लेकर के वेट कर रहे थे कि डीजी फाइनेंस पे लिस्ट हो जाएगा साढ़े नौ बजे और टाइमर भी चल रहा था। दोस्तों आखिर लिस्ट क्यों नहीं हुआ, आप सभी को जान के हैरानी होगा जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे लोग यहाँ पे बीएलबी को लाखों और करोड़ों रुपए में खरीद रखे हुए हैं, लेकिन उनका बीएलबी अभी तक ऑफिशियल प्राइस पे सेल नहीं हुआ। ठीक है, सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए मैं आपको जो बताने जा रहा हूँ स्टेप बाय स्टेप वीडियो का लेंथ थोड़ा बड़ा होगा, लेकिन आपको सारा चीज़ जो है, नॉलेज जो है प्रॉपर मिलने वाला है, तो आप लोग वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिए। जो आप लोग को यहाँ पे टाइमर का चार्ट मिला था, आपको मैं दिखाया था चार्ट कि यहाँ पे टाइमर चल रहा है, रात को साढ़े नौ बजे लिस्ट हो जाएगा। आखिर ये लिस्ट क्यों नहीं हुआ? देखिए सच बताएं तो मैं उमर खान की मीटिंग में बिल्कुल भी नहीं आता हूं, लेकिन मेरे को अपडेट फिर भी मिल जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर सच्चाई क्या है, उमर खान ने क्यों नहीं लिस्ट किया, इसके पीछे क्या वजह है, क्या रीज़न है। और उमर खान ने एक बात और बोला था कि यहाँ पर भैया पंद्रह तारीख को बहुत बड़ा आप सभी को सरप्राइज़ मिलने वाला है, लेकिन वो सरप्राइज़ कहाँ गया? तो कोई बात नहीं है भैया, हमें तो पूरा पता है कि उमर खान के ज़ुबान पे कितना सच्चाई है, वो कितना सच है और कितना वैल्यू है उनके बातों में। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पर देखा जाए तो आज के डेट में बीएलबी के बहुत बड़े बड़े होल्डर्स हैं। मैं अपने खुद की बात करूं तो मेरे पास दो लाख से प्लस टोकन है, लेकिन मैं ज़्यादा टोकन बिल्कुल भी नहीं रखा हूं। मैं चाहता तो मैं भी खरीद के टोकन रख सकता था। अब मैं क्यों नहीं रखा हूं, इसके पीछे क्या रीज़न है, और आप लोग खरीद रहे हो कोई दिक्कत नहीं है, मैं किसी को प्रेशराइज नहीं कर रहा हूं कि आप टोकन खरीदो, लेकिन आप लोग फिर भी खरीद रहे हो तो मेरा उसमें कोई भी हाथ नहीं है। यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल देखा जाए तो दोस्तों आप सबको पता है कि बीएलबी का थ्री आईटीओ चला था। थ्री आईटीओ में आप सबको पता है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो टोकन आप देख देख पा रहे होंगे, यहाँ पे कितना बड़ा नंबर गाइस आप देख सकते हैं। इनके टोटल सप्लाई का आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अस्सी परसेंट, अस्सी परसेंट टोकन यहाँ पे इनका आईटीओ में चला गया था, अस्सी परसेंट। और ये बोले थे कि भैया यहाँ पे the remaining supply after distribution of rewards will be burn, यानी कि ये जो इनका टोटल सप्लाई है उसके बाद इसमें से जो आईटीओ में अस्सी परसेंट टोकन ये जो कि आईटीओ में लाए थे और आईटीओ जब भी ला रहे थे तो उसमें इनका जो प्राइस था वो इनिशिएट हो रहा था। अब यहाँ पे गाइस देखा जाए तो सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है, इनका टोटल सप्लाई तो अस्सी परसेंट इन्होंने आईटीओ में बांट दिया। ठीक है, अब दोस्तों अस्सी परसेंट आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे अस्सी परसेंट टोकन कितना बड़ा, मतलब अगर देखा जाए तो लोगों से पैसा लिया गया, मतलब आईटीओ का मतलब क्या होता है कि लोगों से पैसा लेना, मतलब गाइस यहाँ पे लोगों ने पैसा अच्छा खासा आईटीओ में लगाया, यानी कि बीएलबी टोकन को बाई किया, जबकि आप सबको पता है किसी भी क्रिप्टो करेंसी का प्राइस ऐसे डिसाइड नहीं होता है।
आप सभी लोग बहुत ही बड़े नादान हो, क्योंकि आप सभी लोग बिल्कुल क्रिप्टो इंडस्ट्री में अभी बिल्कुल नए हो। किसी भी क्रिप्टो करेंसी का प्राइस ऐसे कैसे आप डिसाइड कर सकते हैं? और जिस क्रिप्टो करेंसी का मालिक हो, आपको पता हो कि इस क्रिप्टो करेंसी का वो मालिक है, वो क्रिप्टो मार्केट में नहीं टिक पाएगा, ये बात हमेशा जान लेना। और वो जाम जो टोकन का मालिक बोल रहा है कि हम इस टोकन को इतने प्राइस में लिस्ट कर देंगे, तो भैया वहाँ पे आपको ज़रूर सतर्क होना चाहिए। मुझे ये बताइए, आप लोग को क्या पता है कि बिटकॉइन का मालिक कौन है? बस हाँ, सब लोग कहते हैं कि एक हाँ सतोशी नाकामोटो है भैया, बस एक अंदाज़ा है, मतलब कि अभी कंफर्म कंफर्मेशन कुछ नहीं है कि भैया सतोशी नाकामोटो ही उसका मालिक है, उसका ऑनर है। आज तक कोई नहीं जान पाया कौन है, कहाँ रहता है, क्या करता है, अब जिंदा है कि मर चुका है, कुछ नहीं पता। तो यहाँ पर भैया आप सभी के लिए एक जो कि एयरड्रॉप मिला था कोर कोर डाओ। क्या कोर डाओ ने कभी भी उसमें ट्विटर हैंडल पे कहीं भी आप सभी को अनाउंसमेंट किया था, कहीं बताया था अपडेट में कि भैया हम अपने कॉइन की प्राइस इतना लॉन्च करेंगे, इतने में करेंगे, ऐसे करेंगे? तो क्या आपको ये चीज़ देखने को मिली कि नहीं यार, कोर डाओ जो आप लोगों ने लॉन्च, जो आप लोगों ने माइनिंग किया, कोर डाओ लॉन्च हुआ और अच्छे खासे प्राइस पे लॉन्च हुआ, टेन डॉलर पे लॉन्च हुआ, तो क्या आपको पता है कि उसका प्राइस लोगों ने, मतलब जो कोर बनाया था, जो कोर की कम्युनिटी है, क्या आपको कभी भी बताई कि हम इसका प्राइस इतना लेके आ रहे हैं? नहीं ना बताई। तो भाई आप मुझे ये बताओ, हम हमेशा कहते हैं कि जिस क्रिप्टो करेंसी में कोई अगर मालिक आ जाता है तो भैया वहाँ पे आपको सतर्क होना चाहिए, क्योंकि जिस क्रिप्टो में मालिक आ गया उसका कोई भी गारंटी नहीं है कि वो क्या होगा, उसका कितना जाएगा, क्या होगा, कब क्या होगा, कुछ नहीं पता होता है। तो यहाँ पर सब मिला जुला के बात यह है कि भैया उमर खान क्या कर रहा है, भाई आपको नहीं पता, संजय देवत को, बड़े-बड़े सेलिब्रिटी को अभी यहाँ पे पैसा कहाँ से खर्च कर रहे हैं, क्या अपने जेब से खर्च कर रहे हैं? ये आईटीओ में जो आप आईटीओ देख रहे हैं, इतना कॉइन यहाँ पे 80% कॉइन तो आईटीओ में चला गया। तो भाई यहाँ पे देखा जाए सब मिला जुला के बात है कि आईटीओ में जितना लोग कॉइन यहाँ पे होल्डर्स लोग रखे हुए हैं भाई, उनके पास करोड़ों में कॉइन पड़ा हुआ है। तो भाई आप मुझे बताओ कि अट्ठारह रुपये के हिसाब से अगर ये मार्केट पे लिस्ट हो जाता है किसी एक्सचेंज पे, तो मुझे बस इतना बता दो कि अट्ठारह रुपये के हिसाब से अगर लिस्ट होता है तो यहाँ पर टोटल अगर हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो भाई ये जो आप सभी लोग देख रहे हैं अस्सी परसेंट टोकन, इसका अगर आप मैंने पूरा कैलकुलेशन कर लिया है, आप लोग कर लेना, ये भाई पता है कितना होता है, लगभग 1.1 बिलियन भैया 1.1 बिलियन डॉलर होता है। 1.1 बिलियन लगभग यहाँ पे डॉलर, भाई मजाक थोड़ी है, यानी कि 1000 लगभग। यहाँ पर बात करें अगर रुपए की तो यहाँ पर 11,000 मिलियन रुपए, 11,000 मिलियन रुपए इंडियन रुपीज़ की बात कर रहा हूँ, इंडियन करेंसी की 11,000 मिलियन रुपए होता है। भैया इतना पैसा उमर खान के पास जेब में पड़ा गया है, यानी कि चला गया है। तो अब मुझे ये बताइए, जैसे कि उमर खान बोलता है कि हम भैया अपने कॉइन को दो डॉलर पे लिस्ट करेंगे, अट्ठारह रुपये पर तो ये लिस्ट कर नहीं पाए।
अभी तक कोई भी सरप्राइज भी नहीं आया है। और जो टाइमर चल रहा था चार्ट पे गाइज वो बिल्कुल फेक था टाइमर। आप सभी लोग दिल थाम के बैठे थे कि भाई हाँ देखो ये बात तो सच है जो अपडेट में उमर खान ने बोला था कि 15 तारीख को बहुत बड़ा सरप्राइज मिलने वाला है। तो गाइज इसी चीज़ को लेकर के सभी लोग एक्टिव थे, सभी लोग यहाँ पे भरोसा बनाए थे कि भाई चलो कोई दिक्कत नहीं है भाई, कम से कम इतना तो हुआ कि 15 तारीख को ये अनाउंसमेंट सरप्राइज़ करने वाला है। तो सरप्राइज़ दोस्तों यही था कि हम सभी लोग यहाँ पे जो कॉइन है वो अपना डिपॉजिट कर पाएंगे, विड्रॉल कर पाएंगे, सेल कर पाएंगे, सारी चीज़ें कर पाएंगे। तो वो मार्केट पे अभी तक दोस्तों नहीं हुआ, यानी कि ये चीज़ें अभी तक कंप्लीट नहीं हो पाई, अभी तक कुछ भी ऐसा अनाउंसमेंट नहीं आया। और दोस्तों देख देखिए मैं आपको एक चीज़ दिखा दूं, अगर आप देखोगे डीजी फाइनेंस एक्सचेंज पे तो वहाँ पर जो बैनर चल रहा है, वहाँ पर जो बैनर चल रहा है, अदर करेंसी की बात करें जो अलग अलग एयर ड्रॉप वहाँ पे लिस्ट हो रहे हैं, अगर उनको आप देखोगे तो वहाँ पर आप लोग देख ही सकते हो कि यहाँ पर उनका एक इनिशियल टाइम दिया हुआ है कि भैया हम इस यूटीसी के टाइम के हिसाब से हम इस टोकन को इस पे लिस्ट करेंगे अपने एक्सचेंज पे। तो अब मुझे बताओ कि भैया इसके कंपैरिजन में बीलव टोकन का यहाँ पे यूटीसी टाइम क्यों नहीं दिया गया, एंड यहाँ पर देखा जाए तो दूसरे एयर ड्रॉप के मुकाबले में अभी इसमें कमिंग सून लिख रहा है। तो भैया आप मुझे
आप मुझे बताओ कि कमिंग सून लिखने की क्या ज़रूरत थी जब तुमको लिस्ट ही नहीं करना था? आपको ज़रूरत क्या थी भैया बैनर लगाने की? बैनर लगा के सबका दिल खुश कर रहे हैं, सबको मतलब कि एक्साइटेड कर रहे हैं, मतलब कि सब चलो कोई बात नहीं यार, ये हमारा कॉइन लिस्ट हो रहा है। तो भैया इससे अच्छा है कि आप डायरेक्टली बैनर लेके आइए, वहां पर अपना टाइमिंग दीजिए, सबसे बेस्ट रहेगा, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे सब मिला जुला के बात में आपको बता दूं तो यहाँ पर जितने सारे लोग यहाँ पे कंफ्यूज कंफ्यूजन में हैं कि भैया अब क्या होगा, तो यहाँ पर सप्लाई देखिए आप सबको पता है कि किसी भी क्रिप्टो करेंसी का यहाँ पर प्राइस कैसे डिसाइड होता है, उसके टोटल सप्लाई, उसके डिमांड। गाइस किसी भी क्रिप्टो करेंसी का अगर प्राइस का बात करें तो देखिए किसी भी क्रिप्टो करेंसी का प्राइस उसके टोटल सप्लाई, उसके डिमांड एंड उसका प्लान के ऊपर डिपेंड करता है कि वो किस टाइप का क्रिप्टो करेंसी। दोस्तों क्रिप्टो करेंसी कई टाइप के आते हैं, मीम कॉइन आते हैं, मेलम कॉइन आते हैं, डिसेंट्रलाइज्ड कॉइन आते हैं एंड बहुत सारे ऐसे कॉइन्स आते हैं जो दूसरे के ब्लॉकचेन पे वर्क करने वाले होते हैं। तो यहाँ पर गाइस बहुत तरह के क्रिप्टो करेंसी टोकन्स आते हैं मार्केट में। तो यहाँ पर गाइस ये जो टोकन है बीलव, ये एमएलएम टोकन है, सिंपल सी बात है, और इसका कोई मालिक, एक मालिक नहीं है, कई सारे इनके लोग हैं जो इनको कंट्रोल कर रहे हैं, ठीक है। बीएलबी लिस्टिंग की बात करें तो अभी तक कोई भी उमर खान की तरफ से यहाँ पे अनाउंसमेंट नहीं आया है कि हम इतने तारीख को बीएलबी को लिस्ट कर रहे हैं। इसलिए भैया बहुत सारे लोग यहाँ पे टोकन को खरीदते ही जा रहे हैं, बाई करते जा रहे हैं। तो मैं यही कहूँगा अभी भी देखा जाए तो 45 पैसे 50 पैसे में बीएलबी मिल जा रहा है, आप खरीदना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा भाई आपका पैसा है, आपका आपके पास फालतू पैसा पड़ा होगा तो आप खरीद लो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन हाँ किसी से कर्ज लेकर भैया बीएलबी मत खरीदना, क्योंकि ये एमएलएम प्लान है, इसका कोई गारंटी नहीं है। हम किसी भी टोकन का प्राइस अपने आप से डिसाइड नहीं कर सकते दोस्तों, वो मार्केट के हिसाब से, सप्लाई डिमांड के हिसाब से इनिशिएट होता है। तो दोस्तों यहाँ पर सब मिला के बात यह है कि आप लोग अभी भी कुछ भी मत करिए, बस आप लोग रिलैक्स बना के रखिए, दूसरे क्रिप्टो फोकस करिए, एड्रो पे फोकस करिए, माइनिंग करिए। बाकी दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं अभी भी इसका कोई गारंटी नहीं है कब ये क्या करेगा। बाकी आप लोग जितना भी टोकन खरीदें उसको होल्ड करके रखिए, जब भी इसका अनाउंसमेंट आता है, कुछ गुड न्यूज़ आता है तो आप सभी के लिए वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। एंड दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता दूं, यहाँ पर जो आपका फीस था वो 19 तारीख तक एक परसेंट फीस लगेगा यूएसडीबी बीएलबी को विड्रॉ करने के लिए। एंड यहाँ पर 20 तारीख से आपका फिर से पाँच परसेंट हो जाएगा। तो आप लोग ऐसे ही प्यार बनाए रखिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, टेलीग्राम को ज्वाइन करिए। मिलते दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks for watching.